आज हम बना के लाए हैं होली, ये होली हो या दिवाली या तो रमज़ान, कोई भी पर्व पर ये आराम से बना सकते हैं। बहुत ही इजीली बनता है, बहुत टेस्टी लगता है फ्रेंड्स। तो ये आज का रेसिपी है काजू नमक पारे मसालेदार। तो ये बहुत मस्त लगता है खाने में, बच्चे बड़े सभी को पसंद आएगा। तो ज़रूर से बनाइएगा, होली दिवाली है या कोई सा भी फेस्टिवल में ये बना सकते हैं। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे इस चैनल में। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले ये लिए हैं सूजी। तो सूजी हमें कोई सा भी लेना है, बारीक हो या मोटी कोई सा। और इसे क्या करेंगे, एक मिक्सी का जार लेंगे और इसे थोड़ी सी हम ग्राइंड कर लेंगे। अगर आप चाहें तो इस समय इसमें एक चम्मच चीनी और नमक अभी ही डाल सकते हैं, पर हम चीनी नहीं इस्तेमाल करेंगे। पहले इसे हम इस तरह से देखिए पीस लिए हैं। बिल्कुल फाइन नहीं होता है, लेकिन हल्का सा ये पिस जाता है तो बढ़िया सा सॉफ्ट हो जाता है हल्का। तो देखिए इस तरह से इस सूजी का तरह सूजी के जैसा ही दिख रहा है, बिल्कुल फाइन नहीं हुआ है, ये इसी तरह से रहता है। तो अब इसे क्या करेंगे, एक बॉल में हम ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो देखिए इसे हम निकाल लिए हैं। तो ये देख सकते हैं आप, बहुत ही फाइन नहीं हुआ है। तो अब इसमें डालेंगे हम स्वाद के अनुसार नमक। तो आप जैसे में हम बोले हैं, आप इसमें चाहे तो शुगर पाउडर या पीसते समय चीनी इस्तेमाल कर सकते हैं, अगर मीठा खाना पसंद करते हैं हल्का सा। तो हम नहीं डाले हैं, नमक डाल दिए हैं, थोड़ी सी अजवाइन हथेलियों के बीच क्रैश करके डाल दिए हैं। ये भी ऑप्शनल है, मन है तो डालिए या तो न भी डाल सकते हैं। और दो चम्मच भर के हम बड़े चम्मच से डाल दिए हैं तेल। तेल ज़रूर से डालिएगा, इससे क्या होता है हमारे नमक पारे जो होते हैं, जो खस्ता बनता है। तो ये डालकर हम इसे बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से ये मिक्स करने से जितना इसे मसलिएगा उतना ही हमारे ये नमक पारे बहुत ही बढ़िया खस्ता बनता है। तो लीजिए ये सारे को हम बढ़िया से मिक्स कर लिए हैं। अब इसमें हम थोड़े थोड़े पानी डालकर इसे हम बढ़िया सा एक डो तैयार करेंगे, जैसे कि हम रोटियां के लिए गूँथते हैं उससे थोड़ा सा सॉफ्ट सॉफ्ट यानी कि सख्त हमें गूँथना है। रोटी के आटा से हल्का सा हमें टाइटली गूँथना है। तो इसे सूजी है तो सूजी पानी एब्जॉर्ब करता है, इसलिए थोड़ा सा पहले गीला भी रहेगा तो बाद में जाकर सेट हो जाएगा फूलने पर। तो देखिए इस तरह से हम बहुत ही बढ़िया से इसे हम डो बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो देख सकते हैं कितना आसानी से और कितना अच्छा मुलायम अभी के लिए है, बाद में फिर सेट हो जाएगा। तो ढककर उसे छोड़ दिए रेस्ट के लिए। तब तक हम एक क्रीम तैयार करते हैं। तो इसके लिए हम लिए हैं घी। तो घी अपने हिसाब से लीजिए कितना हमें बनाना है क्रीम। तो देखिए ये बड़े चम्मच से दो चम्मच हमने घी लिए हैं।
अब इसमें डाल देंगे आटा, आप चाहे तो मैदा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हम ये गेहूँ की आटा डाल रहे हैं और डालकर इसे बढ़िया से हमें मिक्स कर लेना है। बहुत ही टाइट नहीं हमें रखना है, हल्का सा ढीला ही रखना है। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल भी टाइट नहीं है। तो इसी तरह से हमें ये क्रीम बनाकर तैयार कर लेना है। तो ये हो गया है। अब इसे रखते हैं हम साइड में। वापस से हम आटा लेते हैं, जो सूजी का डो, उसे हम देखते हैं। तो ये देखिए हमारा ये सूजी का जो डो है बहुत ही बढ़िया बनकर सॉफ्ट हो गया है, मतलब ये फूलकर। तो अक्सर लोग नमक पारे आटे से बनाते हैं या मैदा से, तो नमक पारे तो आटे और मैदा से बनता ही है, पर एक बार इस तरह से सूजी से बनाकर देखिए बहुत क्रिस्पी बहुत क्रंची बनता है फ्रेंड्स। ट्राई कीजिएगा सूजी का नमक पारे। तो अब क्या करेंगे, इसे हम सारे को इस तरह से रोल बनाकर मतलब हम लोई काट कर रख लेंगे। अब एक एक करके सारे को हमें बेलना है। जैसे आप देख सकते हैं, आप इसमें ऑयल लगाकर बेल सकते हैं या हल्का फिर आटा या मैदा, आटा नहीं मैदा का इस्तेमाल कीजिए और इसे बढ़िया से गूँथ बेल लीजिएगा। इस तरह से देखिए हम बता रहे हैं, इसी तरह से हमें सारे को पहले हम बेल कर तैयार कर लेंगे। तो देखिए एक रोटी हमने ये बेल लिए हैं। अब इसे क्या करेंगे, एक प्लेट में हम इसे रख लेंगे। देखिए इस तरह से आप देख सकते हैं बिल्कुल भी ज़्यादा पतला भी नहीं है, ज़्यादा मोटा भी नहीं है, बिल्कुल जैसे कि हम रोटी बनाते हैं उसी तरह से हम बेल कर प्लेट में रख लिए हैं। और इसी तरह से एक और बेल कर हमने तैयार कर लिए हैं। वापस से फिर से हम ऐसी इसी तरह से हमें सारे रोटियां बेल कर पहले हमें तैयार कर लेना है। तो लीजिए सारे को हमने बेल लिए हैं, आप देख सकते हैं सारे को बेल कर तैयार कर लिए हैं। अब देखिए अब क्या करेंगे, एक रोटी हम वापस से इस पर रखेंगे और इस पर जो हम मलाई हमने बना के रखे थे ना, ये जो घी और आटा में हमने मिक्स करके रखे हुए थे, अगर टाइट हो गया तो थोड़ा सा धा दिखा लीजिए गैस पर, तो वापस से ये अपना फॉर्म में आ जाएगा। तो देखिए इस तरह से हम सारे पर बढ़िया से हम ये क्रीम लगा लेंगे। उसके बाद हम इस पर सूखा आटा छिड़केंगे या मैदा, दोनों में से कोई सा भी इस पर इस तरह से छिड़क लेना है। वापस से फिर से हम रोटी ऊपर से रखेंगे, फिर से हम वही प्रोसेस करेंगे, जो क्रीम है उसे इस तरह से हर तरफ फैला लेंगे। फिर से हम सूखे आटा का इस्तेमाल करेंगे और फिर से रोटी रखेंगे। इसी तरह से हम तीन चार लेयर में हमें बनाना है। तो अक्सर तीन या चार में ही बनता है, तो हम अभी के लिए चार लेयर में बनाएंगे। तो देखिए ये चार रोटी हम रख लिए हैं। अब ऊपर से इस तरह से मैदा हल्का सा छिड़क लेंगे दोनों तरफ से और इसे वापस से हम बेल लेंगे।
तो ये बहुत मोटी है तो एक बार बेल लेंगे और इसे हम थोड़ा सा पतला शेप दे देंगे। तो देख सकते हैं आप, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं है, मोटा भी नहीं है। अब क्या करेंगे, इस तरह से शीशी कोई डब्बा है, शीशी दवा ववा का, उसको ढक्कन ले लेंगे, बढ़िया से क्लीन किए हुए हैं। अब इस तरह से देखिए कट करते जाएँगे बिल्कुल काजू का शेप में। देख सकते हैं कितना इजीली ये कट रहा है, बहुत ही आसानी से कटता है फ्रेंड्स और चिपकता भी नहीं है, बहुत ईजिली ये कट भी जाता है, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है, आप देख सकते हैं। तो ट्राई कीजिएगा, होली है तो होली पर ये ज़रूर से बनाइएगा, बच्चे बार बार बनवाएंगे तो होली में तो ये बनता ही बनता है। तो ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। देखिए कितना इजीली ये कट रहा है और काटना भी बहुत आसान है। ये किस कोई भी बच्चा घर में है उसे दे दीजिए तो ये आराम से काट लेंगे और बच्चे को ये सब काम करने में बहुत पसंद आता है तो बच्चे भी काट लेंगे, ये बना लेंगे। तो इसी तरह से हम सारे को पहले कट कर लेते हैं। तो देखिए इतना हमारा कट गया है। तो चलिए इसी तरह से हम सारे को कट कर लिए हैं। अब ये बचे हुए भाग को आप चाहे तो कैंची से कट कर लेंगे या तो फिर से वापस इसे इस तरह से रखकर हम ढक्कन का ही इस्तेमाल कर लेते हैं। तो लीजिए सारे हमारा बढ़िया से कट गया है, काजू मसाले Namak pare. तो देखिए इस तरह से हम कट कर लिए हैं, बिल्कुल लेयर खुल के आगे आएगा तेल में डालने से। तो अब चलिए फ्राई करते हैं। उधर हमने तेल चढ़ाए हुए हैं, तेल हमारा बहुत ही बढ़िया से गर्म हो गया है। तो लीजिए डाल लिए हैं, जितना कि डालेगा, ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि तेल में ये फैलता है फूलता है, तो इसलिए थोड़ा कम ही डालेंगे। आप देख सकते हैं इसका लुक कितना बढ़िया परतदार खुलकर तैयार हुआ है, बहुत ही बढ़िया से जैसे खाजा को खाजा कैसे परत वाला खुलता है इसी तरह से इसका भी परत खुलकर निखर कर आया, देख सकते हैं आप। बहुत ही खस्ता बहुत ही मस्त बनता है फ्रेंड। तो इस तरह से आप ज़रूर से एक बार बनाइएगा इस होली। तो देखिए बातों बात में हमारा ये फ्राई हो गया है। तो इसे हम एक स्टेनर में निकाल लिए ताकि एक्स्ट्रा ऑयल कढ़ाई में आ जाए और इसे एक बॉल में रख लिए हैं। अब इसमें क्या करेंगे तो मसाले का इस्तेमाल करेंगे। इसमें डाले हैं थोड़ी सी चाट मसाला है और थोड़ी सी हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च का पाउडर। तीखी खाते हैं तो डालिए, वरना पूरी तरह से ऑप्शनल है। तो जैसे हम बताए हैं कि काजू मसाले Namak pare है तो मसाला तो बनता ही है। तो इस तरह से देखिए गर्मा गर्म में ही हम इस तरह से डालकर मिक्स कर लेंगे ताकि ऑयल रहता है तो इस समय मसाले और जो भी हम डालें चिपक जाए। तो इसी तरह से वापस से हम डाल लेते हैं, फ्राई कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स आज का रेसिपी अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें फ्रेंड्स। आपका एक सब्सक्राइब हमारे लिए बहुत मायने रखता है, तो ज़रूर से कीजिएगा।
अब इसी तरह से बातों बात में हमारा देखिए ये भी हमारा फ्राई हो गया है, इसे भी बिल्कुल ऐसे ही निकाल लेंगे और वापस से उसी में हम डालेंगे और फिर बचा हुआ है जो भी हम इसी तरह से फ्राई कर लेते हैं। तो लीजिए बातों बात में हमारा ये भी निकल गया है। अब चलिए सर्व करते हैं। तो आप देखिए बिल्कुल मसालेदार हमारे नमक पारे बहुत ही खस्ता देख सकते हैं, बनकर तैयार हुआ है, बिल्कुल नमकीन। तो आप देखिए एक बार हम तोड़कर दिखाते हैं, देखिए कितना मस्त बनता है फ्रेंड्स, एकदम खस्ता। तो ट्राई कीजिएगा इस तरह से लेयर वाला नमकीन, ये Kaju masala वाला। देखिए कितना अच्छा बना है, बिल्कुल गर्मा गर्म है तब भी ये चूर हो रहा है, बढ़िया से टूट रहा है और ठंडा होने पर तो यार क्रिस्पी हो जाएगा। देख सकते हैं आप, एक एक बहुत ही बढ़िया से खस्ता है। और बाकी जो हमने बाद में फ्राई किए थे इसमें हम मसाले का इस्तेमाल नहीं करेंगे, क्योंकि मेरा बेटा बोला है मैं मसाला वाला नहीं खाऊंगा, तो इसलिए ये ऐसे ही रखेंगे। तो लीजिए हो गया है हमारा नमक पारे बन गया है। बनाइए, एंजॉय कीजिए। ऐसे ही नए रेसिपी के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए thank you and take care.